तो हेग गाईज तो आज हम बात करने वाले है एपिसोड 7 और एपिसोड 8 के बारे में सो विदर इनी वेस्टिंग टाइम शुरू करते हैं सो एपिसोड 7 की शुरुआती ऐसी होती है कि कोब्रा काय पूरी वैली में डॉमिनेंस कर रहा है बहुत सारे जगे पे सिफ कोब्रा काय का ही नाम हो रहा है और हर कोई कोब्रा काय कोई चूस कर रहा है तो यहाँ पे जॉनी, डैनियल, डैनियल की वाइफ और चूजन सोचते रहते कि आगे जाके क्या करेंगे तो यहाँ पर एमेंडा ऐसी कहे थी कि हम लोग यहाँ पर क्रीस की मदद ले सकते हैं क्रीस ही एक अकेला आदमी है जिसने सिल्वर को बहुत अच्छी से जाना है जोनी और डैनेल पहले तो राजी नहीं रहते हैं पर वो बाद में जाते हैं प्रिजन के तरफ यहाँ पर क्रीस को मिलने के बाद उसको एक्छल में पता था कि सिल्वर का प्लैनिंग क्या था और वो यहाँ पर बताने के लिए तयार नहीं था पर यहाँ पर डैनेल ओफर करता है कि मैं तुम्हें बाहर निकलने के लिए मदद करूँगा मेरा सबसे बेश्ट वकिल तुम्हें दूंगा तो उसके बदले तुम्हें हमें यह सब बताना पड़ेगा कि उसका एक्छल प्लैन क्या है तो यह दुनों यहाँ पर बीजी थे पर वहाँ पर चोजन बच्चों को सिखा रहा था और वो आद जो सिखाने वाला था उसका नाम था यानबारू काईना और इस ट्रेनिंग में वो हर किसी को एक-एक अंडा देता है और बोलता है कि तुम्हें इससे प्रोटेट करना है मुझ से तो हर कोई स्प्लीड हो जाता है हर कोई अपने अंडे को बचाने रगता है कुछ जन तो छुबी जाते है पर चोजन जब टाइम कदम होने के बाद हर एक के उपर अटाइक करता है तो कोई भी अकेला नहीं बचता है हर एक का अंडा वो बहुत इसली फोड देता है सो एंडिंग में सिफ सैम और मिगेली बाकी थे और वो छुपे थे डो जो के अंदर वारे रूम में और इनकी बातों ही बातों में इन दोनों का भी ध्यान नहीं रहता है और चोजन इन दोने के भी अंडे फोड देता है वो सारे के सारे अंडे एक बास्केट के अंदर रखते और चोजन को रोकने लगते है और यहाँ पे सारे के सारे जन पूरे फोस्फुली उसे रोकने के ट्राय करते है और वो कावयब भी होते है यहाँ में अंड में चोजन केहता है कि मैं हार गया यानि की कोबरा हार गया यही मुझे तुमें सिखाना था कि वो सारे बड्स उड़तो नहीं सकते थे पर वो जुण में रहते थे इसलिए कोबरा उनके अंडे खा नहीं पाते थे वैसे ही अगर तुम सारे जन एक साथ रहोगे तो तुम्हें कोई भी तोड़ नहीं पाएगा वो कोब्रा काय हर एक जगे पे फेल चुका है पर उनकी जड़े इतने भी मजबूत नहीं है पर तुमारे जड़े बहुत ही मजबूत है क्योंकि तुम सब लोग साथ में हो और जो एक्चुल में कामियाब होगा वो रहेगा तुमारा एक्चुल लिडर तो पहले तो यहाँ पे कोई भी कामियाब नहीं हो रहा था बात में सिल्वर केहनी को बुलाते है अपने ओफिस के अंदर और वो उसे कहता है कि तुमारे अंदर बहुत सारी पोटेंशेल है पर तुम दुसरे के उपर निरभर रहना छोड़ दो कितने दिनों तक दुसरों की बात सुनते रहोगे खुद लिडर कप बनोगे और तब ही उसे पता चलते है कि उसके अंदर कुछ तो अलग बात है तो दुसरी जगे पे टोरी और डिवॉन की टीम चाले थी और वो हराने के लगे थी कीम को इन लोग की फाइट चाले थी पर उतने में कीम डिवॉन के उपर अटेक करने ही वाले थी पर टोरी ने अपने पार्टनर को सैकरिवास करना नहीं चोना वो उसे बचाने जाती है यहाँ पे वो कीम के उपर अटेक भी कर सकती थी पर वो अटेक नहीं करती वो उसे बचाने जाती है और इसी वज़े से दोनों भी हार जाती है बड़ इसी सारे चकर में Diwan के सामने Tori की डिस्पेट बढ़ जाती है सो बाद में Kenny और उसके पार्टनर की fight डिकाये गई, जहाँ पर Kenny उसके पार्टनर कोई सुनता नहीं है और बोलते है जौनी और डैनियल के तरफ तो यहाँ पे डैनियल कहता है कि यह लो मेरे वकिल का नंबर पर उससे पहले बताओ कि उसका क्या प्लान है तो क्रीज यहाँ पे सिल्वर और उसकी कुछ पुरानी यादे बताता है और वो बताता है कि All Valley Tournament से भी बड़ी एक Tournament है और उसके अंदर उसको पाटिशिपेट करना था और अगर इतने इंटरनेशनल कॉंपिटिशन में अगर वो लोग जीत गए तो सारी ही तरफ कोब्रा काय का नाम हो जाएगा और कोब्रा काय सारी तरफ फैल भी जाएगा और इतने बड़ी कोब्रा काय को हराना कभी भी पॉसिबल नहीं होगा पर यही Silver का मेन मोटीव था सो बाद में Daniel तो वो से नंबर की चिटी दे देता है और वो जैसे वो उपन करता है तभी Chris को पता चलता है उसके ओपर Daniel ने नंबर नहीं लिखा रहे थे उसके ओपर उसने लिखा रहे थे No Mercy सो इधर ही Daniel और Johnny Chris का काट के मतलब उसको बुद्धु मना के वहाँ से निकल जाते है सो अभी मैन एपिसोड के तरफ चाते है जो है एपिसोड एट उसका नाम है टकाई सो एपिसोड की शुरुआती होती है कि सकाय टाइकाय की मेंबर्स आ चुके है डोजो में मतलब कोबरा काय में और उनका वेलकम कर रहा है टेरी सिल्वर सो सकाय टाइका की मेंबर्स में चेक करने वाले थे कि इनके डोजो वर्दी है की नहीं इतने बड़े टुर्नामेंट में पार्टी से बट करने के लिए और सिल्वर इदर उसकी बाते चालू ही करने वाला था बड़ अच्छानक से वहाँ पे आ जाते है जोन्यो और डेनियल और यहाँ पे आने के बाद वो कहते हैं कि सिर्फ यही एक डोजो नहीं है जो यहाँ पे कॉम्पिट करता है हमारे भी डोजो में All Valley Champion के डो चैंपियंस है और उसे दिखता है कि दोनों भी डोजो बहुत ही अलग लग रहे है इसलिए वो बोलता है कि मैं दोनों भी डोजो को चांसिस दूँगा तो दुसरे दिन में यह जो टकाय काय काय के जो मेंबर से है वो दोनों भी डोजो में जाते है और वहाँ पे वो देखते है कि दोनों भी डोजो कि इतने अलग है मियागिडो अपनी जूनी पुरारी परमपराओ को बहुत ही अच्छे से फॉलो कर रहा है और यहाँ पे यह लोग अपने टेकनिक्स और नई सारे एक्विपमेंट पे फोकस्ट है और वहाँ पे जॉनी के भी कुछ ट्रेनिंग मॉन्टाज में बहुत ही फनी से सिक्वेंस थे पर वो भी उनके फेवर में ही रहते है मुझे लागा था कि वाट लग जाएगी यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं हुआ वो ब्राउन को भी वो पसंद आया तो ओवर ओल यह टूर्नामेंट टीवी पे होने वाले थी और बहुत बड़े-बड़े स्पॉंसर्स और आल सब इसमें होने वाले थे सो उन्हें यह डिसिजन बहुत ही अच्छे से लेना पड़ता था सो यहाँ पर टकाय काय काय ऐसा डिसाड करते है कि दोनों भी डोजो के अंदर एक फाइट रगेगे हर एक डोजो में से दो फाइटर्स रहेगे एक लड़का रहेगा और एक लड़की रहेगी और यह मैच रहेगी त्री पॉइंट्स की और यह फाइट देखने के बाद और गनाइजर्स डिसाड करेगे कि कौनसा डोजो एक अच्छल में वर्दी है सो बात में दिखाए जाता है कि सिल्वर कहते रहता है कि यह बहुत बीगेस्ट है और वैली कॉंपेडिशन से भी सो यहाँ पर सिल्वर हमेशा की तरह नेकल्स को ही आगे करता है लड़कियों के फाइट्स के लिए क्योंकि वो ही बेस्ट फाइटर थी और बॉइज में उन्हें न्यू लीडर तो मिल गया था और वो था कीम तो यह दोनों फाइट करने वाले थे कोब्रा काय के तरफ से और यहाँ पर रॉब्य और मिगेल ऐसे डिसाइड करते है कि वो दोनों नहीं लड़ेगे यहाँ पर में लड़ेगा वो रहेगा हॉक और उनकी तरफ से सैम ही स्टॉंगेस फिमेल फाइटर थी तो वो तो आनहीं वाली थी तो फाइटिंग का डे आ जाता है और वहाँ पर फाइट होने वाली थी टोरी वसेस सैम की और कीम वसेस हॉक की तो यहाँ पे पहली fight रखी गए थी boys की सो वो दोनों भी सामने आ जाते हैं तो यहाँ पे दोनों की भी fight चालू हो दे लगती है Hawk पहले dominant करने लगता है और उसका first attack deliver भी होता है पर यहाँ पे जो referee था वो था Silver के side से सो वो उसे point ही नहीं देता और बाद में थोड़ा कीम उसके उपर भारी पढ़ने लगता है और बाद में एक point ले भी लेता है और यहाँ पे Silver ने कीम को एक अलगी technique सिकाए थी जिसके अंदर चाती के बीच में एक attack किया जाता है और उसके बाद सामने वाला opponent थोड़ी के लिए unconscious हो जाता है और उसको breathing लेने के लिए थोड़ा सा problem होने लगता है और यही attack कीम उसके उपर बराबर से use करता है और hawk यहाँ पे नीचे गीर जाता है और तभी referee फटक चके देता है कि यह fighter उटने पा रहा है और हार मान चुक है इसलिए जीत गया है कीम तो boys की fight तो cobra का easily जीत गया था तो अभी fight होने वाली थी girls की और यहाँ पे Tori का बहुत अच्छे से ध्यान था silver के उपर की वो यहाँ पे फिर से बेईमानी कर रहा है और Tori को यही बेईमानी पसंद नहीं आ रही थी वो डोजो में भी सिर्फ Chris के कहने पे ही रुकी हुई थी पर अभी उसे पता चला था कि Chris बाहर नहीं निकलने वाला है तो अभी इसका mindset हो जाता है कि यहाँ पे रुकने के लिए अभी कुछ भी valid point नहीं है इसलिए Tori मैच से पहले ही गायब हो जाती है तोरी कि इदर भी मिल नहीं रहती है इसलिए किम तह करती है कि इदर fight करेगी Devon तो Sam और Devon की fight तो चालू हो जाती है और यहाँ पे रेफरी फिर से वही फालतोगिरी करते रहते है जैसे कि Sam का attack बहुत ही perfectly लग रहा था पर वो वहाँ पे point नहीं दे रहा था कुछ ना कुछ excuse दे रहा था जैसे कि shoulder के ऊपर है बला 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 तो time out लेने के बाद Johnny और बागी सब लोग उसे ऐसा कहते है कि तुम ऐसा attack करो कि जैसे कि referee को भी मानना ही पड़े कि यह attack बहुत ही valid है सो बाद में Sam बहुत ही दिमाग से खेलने लगती है और बहुत ही अच्छी से attack करती है कि जैसे कि सब के सामने ही वो attack deliver हो पा है और ऐसे attack करने के बाद Sam बहुत ही easily 3 point मिला लेती है और यह fight जाते है Sam की दरफ सो दोनों भी डोजो को एक एक point मिल गया था सो यहाँ पे Sakai Tai का है first announce करते है कोबरा काय का नाम पर वो बाद में यह भी कहते है कि हमें दोनों डोजो भी पसंद आ गए अगर दोनों भी डोजो इस टूर्नामेंट में रहेगे तो यह बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि उनके अंदर उन्हें बहुत सारे qualities दीख रहे थे इसलिए वो मियागी डो और वो जो इगल फैंक का जो combo है उनको भी इन कर लेते है सो यहाँ पे जॉनी और डैनेल को वो पूछते है कि तुमारे डोजो का नाम क्या है सो दोनों भी एक दूसरों का नाम लेते हैं मतलब कि दोजो का पर वो उन लोग का यहाँ पर फिक्स नाम नहीं रहता तो वो कहते है कि तुम बात में भी नाम बताओगे तब भी चलेगा एपिसोड एंड होने ही वाला था तो जॉनी मीगल की मॉम के साथ बाहर जाने वाला था इसलिए वो कहता है कि तुम सक्सिस पार्टी अपने गर पे रख सकते हो और वहाँ पर यह पार्टी चालू थी और वहाँ पर बहुत सारी गल्स आ जाती है और अच्छानक से एक की साथ मीगल का टाका भीड़ जाता है और तब भी बराबर टाइम पे Sam भी वहाँ पे आ जाती है और उसका दिल तूड जाता है और वो बाहर निकलती है और तभी exact टाइम पे वहाँ पे टूरी पे आती है और वो वहाँ पे confess करती है कि एच्छल में तुमी जी दी थी में तो हारी दी उस टाइम पे तो और अभी दो एपिशोड बागी है उनके अंदर क्या होगा पता नहीं बट और मजा तो बहुत ही आ रहा है और ये सब सेट अब नेक्स सीजन के लिए किये जा रहा है ये तो मुझे पता चर रहा है पर लास के दो एपिशोड में अभी ये लोग क्या दिखाएगी वो दे इसे ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में